नमस्कार दोस्तों, मैं जोटसना तिवारी, फिजिक्स वाला टीम की तरफ से आप सभी का स्वागत करती हूँ आज के टॉपर्स सीरीज सेशन में यहां पर आज हम मिलेंगे योगेंद्र कुमार जी से और जानेंगे कि क्या कुछ रहा इनकी तरक्की का सफर, सर प्लीज मैं थैंक यू मैं, मैं सेल्फ योगन कुमार, आपके लिए बहुत बढ़ा टास्क रहा होगा कि यह थो पहुचना तो कैसा में यह थोट्स कहां से आया आपके मैं कैसा रहा साफर आपका मैं इंडिया में आप देखेंगे कि जिस गाव मेरा मैं रहने वाला गाउं से हूँ मैं मैं इक अपड़ा करते हैं तो सबसे पहले बोला जाता है कि मेरा बेटा बने यहीं सिकाया जाता है हम तो जानते भी नीथिक एंजिनिंग क्या हो दिए है जब बंटा चला के बीटेख भी इती एटी से और वहां से जाने का फाइधा है कि जौब आपकी अछी लगती है तो इसलिए मैं आइट की तियारी की थी लेकिन मेरे अंदर थौट जो था कि मुझे आइस बनना वो बच्छपन से डाल लिया गया था तो हुआ क्या था कि सबसे बड़ी बात किया थी जब मेरा मांडसेट पूरा चैंज हो गया क्यों कि मैं जब सेमिनार्स अटेंड करता था कि गाओं में तो ऐसी बाते नहीं सुनते हैं तो मैंने भी 2017 का बाद एक स्टाट अप शुरू किया था मैं लेकिन हुआ कि जैसे कोविड इस्टार्ट हुआ तो फेल हुआ तो घरवालों ने यही बुला कि लगता है तुम यह नहीं करो यह तो बड़ी लोगों का पैसे वा कि जैसा कि आपने बताया कि आप एक आयाइटेंस तो डेफिनेटली प्लेसमेंट वगेरे के आपके पास एक अच्छे ऑप्शन्स रहे होंगे तो फिर उनसे जाकर के यूपी एसी कैसे चुना आपने क्योंकि प्लेस्पेंट में नो डाउट कहते हैं कि अच्छी चीजे आ क्योंकि आपको पता था कि मुझे पेशन्स रखना होगा अगर मुझे PCS निकालना है तो को पेशन्स रखना होगे तो फिर कैसे क्योंकि कम टाइम में जल्दी जादा पैसा तो सभी कमाना चाहते हैं एक बहुत अच्छी स्टोरिय मैं जब मैं जो आएट कोचिंग था मैंन से पेट नहीं किया है मैं सोपर एल-ध्य कोच्टिंग में कानपौर में यह कूश है कि संधोरकुछ दोς को Пडाने नाती है तुम हम प्रूब लड़ी की निकालोगे तो तुम भी करोड़ कमा रहे होगे करोड़ कमाओ रूट मेरा एकुरोड मेरी वाइप लटो हो जाएगा लेकिन ऐसा नहीं है रियोटी आपको बता हूं कि लगता है और घर कोई बहुत ज्याद हो तो है नियुक्ड़ मेरा इसन वी निप्रंच के मु कोडिंग के वह गई या सब्सक्राइब का बहुत अच्छा रक्वार्मेंट है मार्केट में जो मार्केट में उसी किया पैसा मिलता है तो अब मेरे गजब एक थे थोड़े बहुत एड़े थे उनने गरने जा रहा हूं तो उनने भुला सबसे ज्यादा पैसा तो सिविल इनिंग से हो फरक नहीं पड़ता मैंस्ट मार्केटिंग या कोडिंग यहीं कंपशनी सब्सक्राइब करते हैं तो मैंने किया और मैं देखूंगा मार्केटिंग में जा रहा हूं नहीं लिया इसलिए तो चलो इस टाइप इक मेरी लिए नया था एक सीनियर थो उनके में स्टाइप करते हैं बहुत को सीखने को में इसलिए स्टाइप शुरू किया था जब फेल हुआ था स्टाइप तो सर जैसा कि आपको बदाए कि आप आप अपने यूभी पीसेस की तरफ रुखिया तो एक बहुत बड़ा टास्क आपके सामने उस समय पर क्या था कहां से पैसे वाले घर से आना चाहिए तो मैं चलो ठीक अफेल होगा तो घरवालों की बात ही मान लेते हैं तो इसके में 2019 में एजे इपीसी की तेहरी करना स्टाट किया था लेकिन यूपीपीस के लिए मैंने नहीं सोचा था तो जब मैंने दोस ने बोला किया एक बैक अप रखन क्रीज आपके अंदर होना चाहिए अपने कि ज्याने पर निकल जाएगा एक साल में निकल जागा दैल लेकिन सही ड смотреть सब्सक्राइब कर सकते हो तो तो सर मैं यह जाना चाहते हूं कि जब हम एक जरनी सब्सक्राइब करते हैं जैसा कि आपने बूला कि कोई चोटा टास्क नहीं था अपने बहुत बड़ी चीज तो इस जरनी के दोरान बहुत सारे अपस और डाउंस भी हैना मतलब सम टाइम आपको ऐसा कहीं पर लगा होगा कि आप डिमोटिवेट हो रहे हो आपको गिवप करन में एक तपस्या है इस तपस्या के लिए आपको बहुत से अपडाउंस होते हैं मैं बताओं कभी-कभी मुझे भी एक डिप्रेशन जैसे लग्षड आती थी कि नियार मुझे सही से नीद नहीं आप रही है जो भी है प्रॉलम साती है लेकिन कहते हैं कि जब आपका गोल सह को अपने अमोचनली अटेस करना बहुत जरूरी अब पर अपको एक संदी एक बश्या करने देता एख वर मोटीवेशन नहीं रहता तो फ़र पढ़ने वमन नहीं लेगा तो और ये जर्नी लंबी जर्नी है और लंबी जर्नी के लिए आपको मोटिवेट रहना एक डेडी क तरह से मोटिवेट थी लेकिन उस दोरान इस्ट्राटीजी आपकी क्या थी कि क्या मुझे ऐसा करना चाहिए या हमारी स्टुडेंट को बताइए कि उनको ऐसा क्या करना चाहिए कि वह प्रिलिम्स या फिर फाइनल हम सेलेक्शन एक बार में ले ले सबसे बड़ी प्रोलम से आज मार्केट में बहुती बोक्स हैं और बहुत से लोग बोलते हैं आपने बहुत से एस्परेंट्स को सुना होगा जो सक्सेस्फुल होते हैं कि यह जो इपीपीसी यह जो परिच्छा है एक्जाम से इनके लिए कंटेंट अथा है इनका कोई किसे उनको बार-बार आपको रिवाइस करना है बता हूं अब यह जो इसके आप श्राल कर सकते हैं आप जियो गृफिक एस्टी अपड़ना नहीं पड़ेगा अर और यह बार्टी की 11-12 तो यह बेस्ट आपको करना है बेश्क इसके बाद कि यैसे आपने देखा होगा पड़ेगा मुल्टीपल रिवाइस करना दूसरा कुछ कोचिंग का जो मतेरल आता है कुछ वी जैसे मालो हम जैसे में बता हूं मैं जब मैं बहुता था जो भी हमारा एक रेगुलर प्रांत है कि यह जमें बहुत हुआ उठाता था तो मुवाइल के लिए में क्या करता कुछ कोचिंग का मालो जो भी अच्छे बहुत सी मार्केटम कोचिंग आप जिक्स वाला को ले लीजिए आप इनके टेलिगराम चैनल होते हैं आप उनको अटेम्ट कीजिए आप बहुर भी नहीं होंगे और आपने क्या कि कुछ ना कुछ सीका तो टाइम को आपको सही सी चले कि इसका करेंट अच्छा है माली आपकी फिजिक्स वाला की बात करें जैसे मैं देखता हूं कुछ लों बोलते हैं किसी भी मार्केटम बहुत से क्रेंट में आप बहुर हो रहे हैं तो आप एटूब पर देखना स्टार्ट कर दीजिए वहां से बहुर हुए तो मैंने इसका करें थाफ से अच्छार बहुत नहीं होता है तो लेकिन उनकी लाइफ में इस्त्राटिची के दोरान ऐसा कुछ जरूर आठा जो एक है करता है यह स्टॉर्य ऑर इस परेंट बहुत है जो तो यह अप तो करता है तो आप इसी स्टोरी आपकी लाइफ मेरे लाइफ द सब्सक्राइब कर सकते हैं कुछ लोग आपने देखा हो किसी के गल्फ्रेंड वेकप कर देती है तो मोटीवेशन बन जाता है मेरा ऐसा कोई मोटीवेशन नहीं था मेरा वास फैंशन था और यह एक्जाम निकालने के मोटीवेशन रहना बहुत जरूरी है तो उसके लिए कोई एसा नहीं कि एक बैक अपर देखाना था लेकिन कोई भी प्रकूप पढ़ाई दो करना है और पढ़ाई के लिए तो सर मैं यह जाना चाहूंगी कि कितने अटेम्ट्स आपको लग गए थी एक एक्जाम कौलिफाई करने में जैसा कि आपने वोला कि आपने आपका जो पहला था वो था यूपी एसी और आप मतलब बेसिकली उसी में आपने बैक प्लान को यूपी पीसे संजा था तो फिर बस मैं यह आपको बताना चाहता हूं जो भी हैस्प्रेंटेंस अपनी पढ़ाई को इंटीड़ेटेड रखें जैसे एक एक बहुत अच्छा मुझे आग्जमपल बहुत अच्छा लगता है कि जैसे आप देखा होगा एंग कोच जोते हैं एसी कोच होता है एक होता है एक ह चलते एक ही साथ है तो हम जन्नल कोश को माल लेते हैं और स्लीपर कोश को हम माल लेते हैं क्या मैंस और एक साथ चलते हैं तो हमिंगें ये लेकिन होता है कि तीनों की कि इस्टेटीजी अलग है आप बहुत इस्टिकल करना पड़ता है तो उसके लिए इस्टेटीजी किया है कि मैक्सम से मैक्सम कुस्टन्स लगाए प्रक्टिस करें किया मेरे कितने मार्क्स आ रहा है आप से बनाई बारवाद दीजिए और मार्केट में आपको बहुत से यह मेरा मैंस है यह इंटरवू तो सबको कम्मांड हो के अब मैंस के लिए कि आपको प्रक्टिस करने है दोस्तों मुझे बता है कि फेजिक्स वाला का इनिसियटिव बहुत अच्छा लगा दूसरे से जो डिफ्रेंट है कि टेलियाम इनका जो है वे कुसंस डालते डेली और फिर उसका आपको मिलता है मैंने अंसर मोडल मुझे कहीं नहीं मिलता था मैंने देखा वह मिलता है आप अब देखा आपको मैंने बहुत अच्छा हुगा और इंटर्व तो देखो आपकी परस्ट्रीटी है ऐसा है कि एक दिन में नहीं बदल सकते उसकी प्रक्ट्रीस करो दोस्तों से बात करो बात करो को सब्सक्राइब करने का तरीक चलेगा डिफ्रेंट डिमेंसन्स पता करें तो आपका यूपीस्स की तैयारी करते हैं तो अपकी परस्ट्री ऑटोमेटिक बदल जाती है खुद अच्छी हो जाते है बस आप इसको थोड़े मॉडिफाइट करने की जुरू है तो आपका यूपीस्स में अभी तक आपने टोटल कितने अटेंप्स के हुए हैं मैं मेर कि अपने सेलेक्शन ले इस तो सर में यह जानना चाहते हूं कि आपकी क्या एक्टिविटी जब आप अपने प्रफरेशन मोड में थे तो मतलब कैसे कुछ आपने टाइम मैनेज कैसे किया था ताम मेंजमेंट वगरे कैसे किया या फिर तैसरी वगरे कहां से लिए तो आप कि अपनेंसिल कंडिशन सही नहीं थी कि स्टाटप फेल हुआ था वहां पर भी लॉस हुआ था जौब में नहीं रहा था घरवाले भी चाहते हैं कि अब बीटेक करने के बाद उन से घर से पैसा माहूं नहीं कर सकता तो मैंने क्या किया कि मेरा दोस्ता वाजी राओं में त पर उनको मल्टीपल रिवाइस करना है आप टांटेवल बनाओ सबसे बड़ी बात है कि कुछ लोग क्या करते हैं मूटीवेट आज हो जाएंगे तेरे घंटे पढ़ेंगे और कल देखा जीरो गंटे पढ़ेंगे फिर देखो तेरे घंटे पढ़ेंगे तीन दिन कुछ न i a channel made upibloshka क्या मुझे इतने संब बजेत तido a J प्लानिंग नहीं पता होने मेरी तो अलग है लेकि मैं कर एक प्लानिंग खुद की भी होनी चाहिए तो सर एक यूपी-पीस की जर्णी में एक टाइम मैंगेंट कितना बड़ा रोल प्ले करता है मैं एक पीसे के लिए किसी भी एक्जम के लिए टाइम बहुत जादा माने ज़री है एक महीने आपको देखिए घड़ी लगा के कि हमने एक महीने में इतने घंटे पड़ा हमने क्या कवर किया कितना घतम किया उसका टेस्सीरी लगाएंगे कि हमारा कितना सही हो रहा है उसको आनलेसिस करना बहुत ज़रूरी है जबता हूं प्रेलम सभी आने वाला 14 मही और UPSC 28 मही को अभी हमारे पास ज्यादा में नहीं है टो से 3 मन्त आप कैसे इस टाम में क्या कर सकते हैं इसली से जदिया लगा सकते हैं जितनी वी तो मुझे लगा कि ठीक है और इस एक्जाम में बहुत डिफरेंस होता है अबस प्रेक्टिस करिए अच्छा बनाता है तो सर मैं बताना चाहूंगी कि किस तरह की क्वेशन्स वगरे आते हैं थोड़ा एस्परेंट्स को बता सकते हैं कि क्वेशन का लेवल क्या होता है कैसे अटेम्ट करें मतलब जब एक बार पेपर आपके सामने आता है तो इसको कैसे डील करें उसके साथ हां यह तो स्टेडिश बहुत कि एक समय के लिए हैजिटेट हो हो जाते हैं स्पलब गजशा किसे करना है उस समय पर क्या किया जाए एक सब सुटोरी आपको सुनाना चाहता हूं सबसची स्टोरिय कैई कि आप पड़ाई करते हो तीन तरह के लोगो थे मेरा तो state इसवी inference कि आपने दूद मिल्क देखा हुगा मिल्क होता है मिल्क को लोग किसमें बदल लेते हैं दाई में बलते कड़ बलते हैं तो तीन तरह के लोग होते हैं अब तीनों में से आपको क्या बनना मैं बताऊंगा कि कुछ लोग क्या करते हैं अपनी पढ़ाई को हमेशा मिल्क की तर है रखते हैं अब मिल्क को ज्यादा दूर तक नहीं ले सकते हैं अपने तरह त्यारी करो तो यह वह को भी लेकर जाओ वो क्या हो जाएगा मत्था बन जाएगा देखा और दुर्गंते ने गी क्या होता है घी को आप कहीं पर भी ले जाईए आपको एक solid एक वैसा ही रहेगा तो आप पढ़ाई कर रहे हो ना उस पढ़ाई को वह आपके पास एक रॉव मिल्क है उस मिल्क को अमें घी में बदलना है वह लोग बहुत से पढ़ते हैं यहां पढ़ते हैं कि अपने पढ़ा क्या आप जो भी पढ़ा एक चेप्टर पढ़ा उसको आप खुद के नोट्स खुद के नोट्स ही आपके घी है जो आपको बोल सकते हैं और जो भी आपको बोला है तो उसको घी में कंवर्ट करना है यह नहीं कि हम कंफू जो के आज पढ़ा उसको हमने कुछ समरी नीकाली समरी निकालना है अब जैसे एक्जाम में यसी उपीपीस करें की बात करें 150 को 30 questions को आप सही से अनलसेस कीजिए 150 में आप देखेंगे 30 questions के असपास उसका आता है जरूरी अब करेंच फिर्वरी को बहुत जरूरी आप करेंच करेंच अच्छे सब्सक्राइव कबर करना बहुत अच्छे से डेप्थ में जाके तो थी को चूरंट के आते हैं तो आप एक साल का कबर आपको क्वरेंट अच्छे से करना पड़ेगा कहीं से भी कोचिंग सोगा कहीं से आप कर सकते हैं दूसरा क्या है कि हिस्टी का बहुत बड़ा पाट आता है और रिपीटेट को संस आते हैं तो मैं बताओ मेरा सोर्स किया था एपीपीश के लिए सही से पढ़न कर सकते हैं और ना तो डिपेंट कोचिंग भी निकालती है और भी तभी निकलेगा तो यह जो प्रेलिम्स करने तो पहले हम नब फोकस करना चाहिए जो हमसे बन रहा है है ना रिस्क लेने की वज़ाएं ये भी आपका सभी कोस्टन तो मैं इसको भी थोड़ा एक्स्पिश में आप 130 से कम करोगे तो आपके 50% चांसे कम हो जाते का आप नहीं होगा आप 30 से अभब करें आप करके देखिए आपको नहीं चीज आपने हमारे आपको नहीं पड़ेगा आपको नहीं पड़ेगा आप 30 करोगे बीस गलत होगा और बीस गलत होगा एक सो दस आपको नेगेटिव बैलेंस कर देंगे हैं 100 बचा तो आपको बन 30 करना ही अटेम्ट पड़ेगा वह इस्टेडिजी नहीं आप करके देख लिए मैं लोग जो भी हमारे मेंस वगरे मतलब क्या रही आपके स्ट्रेटिजी मेंस के लिए कैसे आपने मेंस की तैयारी की थी क्योंकि मेंस एक बड़ा टास्क होता है और अच्छा एक हमारे एस्परेंट्स के साथ यह एक और चीज है जो मैंने जनरली सुनी है कि जब आप UPSC में स्पेशली हम फोकस इस नहीं कि आप अप नी मीडियम से ब्सद्रेट ब्सट्रेटिक सितान जाने हो इन आप कोई ज्यादा फरक नहीं पड़ता है आप हंधी मीडियम के भी सेलेक्षा चैनली से अपी पीसेस में यह उग बात है कि मैंस इंग्लिस मीडियम में से देँ टेम लेकिन थेह लिगे से टेम आपको बताया कि आपकी आपकी टेम त्यां जालते है लिए अपे कोस्टन दालते हैं कि आप कोस्टन लगाएंगे एक मंत में कितनी हों तर्टी कोसन से लिए मैं सच बताहूं में तो आपको रिटन की प्रेक्टिस करने पड़ेगी आप यह नहीं कि मैं प्रेक्टिस कर लेंगे सोचने में और करने में बहुत समझना आजागे अब लिखोंगे तो बोलेगे हमारा पैनी नहीं चला हम लिखी नहीं पा रहे हमारे दो और आपके दो कुछ चूट गए 20 को संस साते हैं हर एक्जाम में हर पेपर में दो कुछ चूट गए दो का मतलब क्या हुआ बीस का हुआ पंद्रे का 30 माक्स तो आप तो पहली से से बाहर है हमें को संस नहीं छोड़ना में सबसे बड़ी स्टेटिजी यह होनी चाहिए प्रेलिम से मैंने बताया कि बन 30 से ज्यादा ड़ी से चैंब आपको एक जोड़ा है लिखे आना वो तभी हो हो पाएगा ने लिखने की प्रैक्टिस किये कुछ लोगो देबस लिखते नहीं हैं सोचते हैं के लिखना नहीं होगा लिखना बहुत ज़रूर यह तो सर आपने हं पर प्रेलिम और मेंस की बादम कर लेका श पहले हैं पहले से जौब किया है रिटार्ड परसन है एक बिर्यूकरिट से तो बहुत हमल्स लोग होते हैं तो अब कोई अब सिकायत नहीं है लेकिन सबसे बड़ी बात होती है जिसे मैं आपको ते परस्टनल्टी एक दिन का खेल लिए कि हमने कल बोलना स्टाट किया और दे मिलता है तो मैं उनसे करूं बोलने की प्रैक्टिस करिए क्या आप इस नहीं क्या हमारा मैंस निकला था हम 2 महीने में प्रैक्टिस करते नहीं कि अधुनियू लिए आपको एक्जम्पल लिया था कि एक साथ चलते को मैंच हो के दोनों को सबको बैलेंस पraf चलना है हमनूने पढ़ाई कि आज हमने मैंस का वी कुस्टन लखा है तो परस्टनल्टी पर भी धियान दें क्या बदला क्या चैंज हो अमरी परस्टनल्टी में क्या कमी है दोस्तों से कुछो यार कि मैं और क्या चैंज कर सकता हूं तो एंटर्वू का 100 मार्ट से पीपीसेस में और हंडर्ड इन के पृप घिता कि अमको घंप कदे और में पे etस कोसだ इन कैया रहते हैं तो आप जैसा मानते के इंजिनिर्स कम था जूब नेए फिर से नाराज होते हैं एक इन्फरमल बात स्टाड़े करें इसे पूंचना स्टाड किया आपका इसके कोई से बहुत बड़ा तो बेसिकली मैं यह बोल सकते हूं कि आपका फैमिली बैग्राउंड बहुत जादा मैटर करता है क्वेस्टिन वहीं से आएंगे यसमें जैसे मालीजे किसी के फादर शॉप की पर है या कोई बिजनेस तो वह आप से अच्छे गासे क्व आपे बिजनेसमें यह से तो सिंपल आप पास आई गा कि हमोना चाल चाहर हैं मोदी आप्रपर न से पित्ना पर्मोटली आप अंसर होना ना चाहिए फिल्स जैसे अशंव cold यी मृझी चाल गयरे के लिए कशिछ उंप कर सकते हैं कि जिस्लिए बहुत बड़ा ऊंडर तो बिसिकली है कि जो आपका बैग्राउंड होगा उसे संबंदित क्वेश्चन आपको टैकल करने ही पड़ेंगे अच्छा तो सर हम आते हैं अभी सब्जेक्ट पे अपने तो सब्जेक्ट पे जब हम पहुंचते तो सब्जेक्टिव टाइप में किस तरह के क्वेश्चन थ होते हैं ज्यादा टफ नहीं होते हैं आपका उसमें मेरा ऑफिशनल था अंत्रोपलोजी अब तो अच्छा लोग जो सिकाद करते थे कि मैथ वाले का सेलेक्शन हो रहा है और जो आर्ट साइट के हैं उनका नहीं हो रहा है अब तो क्या कि लिए प्लेंग फील्ड हो गया अब प्रोलम सी उनको एक रास्ता देखाती है तो शईसी एक लास करना है तो बेसिक स्कॉस्टन थे अजिए अन्थ्पोलोजी से उनने पूंच लिया था कि आप कल्ट क्या समझते हैं रिलीजन पढ़ना रहता है तो पेसिक संज्टन ज्यादा नहीं और क्या होता है एकॉ अब पालिटी जोग्रफी और कुछ भी हो यहां रहता है तो उप्सक के इंटर्वों में डिफ्रेंस यह है कि युपी-पी-चेएस का थोड़ा ऑब जेक्टिव टाइप रहता है डिरेक्ट को संस्ट होते हैं और अब देखेंगे युपी-चेश्ट में पूंच लेते हैं वेश्ट उंगाल में किसी का एक करफ्शन का केस था तो नाम को नहीं पता था कि वह दो है तो आपका उससा प्रफिव है तो मैंने सेपल ही बोला किसर मेरा वीव है कि उसकी सब्सक्राइब किसी मिस्टेक है वह तो हो रही है आप क्या पोलना चाह रहे हैं तो सब्जेक्ट अब यह निए नेगेटिव चरह जाने कि नहीं सर यह वेस्ट उंगल टीएमसी पार्टी खराब है या यह पार्टी वह आपको करना ही नहीं है कापको डिप्लोमेटिक आंसर देना पार्टी सब सही होती है सबका काम सही करना होता है तो आसान चले है तो सर काफी अच्छा लगा आपने अपनी जर्नी बताई हमारे अग्जान को इम शूर यह काफी जादा मोटिवेट होंगे आपसे एक लास्ट मेसे अमारे इस प्रेंट्स के लिए क्या देना चाहेंगे आपको एक्जाना चाहता सबसे बढ़ाने से तो यह सबसे हैं आप लगाई एक लोग निकलते हैं लोग जो बेसिक लोग होते हैं अब देखें गयों मेरे बहुते दोस्ता है सब्सक्राइब और इसी के साथ हम खतम करते हैं आज की स्टॉपर्स इंटर्वियू सिरीज को मिलेंगे अगले इंटर्वियू तब तक लिए बबाई टेकर थेंगे सुमच